नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Astro & You चैनल में। सावन से कुछ राशियों की किस्मत चमकने वाली है। सावन के महीने में कई शुभ योगों का निर्माण तो हो ही रहा है, साथ ही शनि कुंभ राशि में रहकर शश राजयोग भी बना रहे हैं। माना जा रहा है कि लगभग बहत्तर साल बाद इस साल के सावन पर ग्रह नक्षत्रों का दुर्लभ संयोग बन रहा है। सावन का महीना 22 जुलाई से शुरू हो रहा है, जो 19 अगस्त तक रहने वाला है। सावन के महीने में प्रीति योग, आयुष्मान योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, बुधादित्य योग, शुक्रादित्य राजयोग, नवपंचम राजयोग, कुबेर राजयोग, गजकेसरी राजयोग का निर्माण होने जा रहा है। आइए जानते हैं सावन में ग्रह नक्षत्र के शुभ संयोग से कौन सी राशियां धनवान बनने वाली है, जिसमें पहली राशि है मेष राशि। सावन में शुभ योग और ग्रहों की चाल मेष राशि वालों के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। कुछ लोग प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं। जॉब कर रहे लोगों को कई नए टास्क मिलेंगे। छोटी मोटी मुश्किलों को आप आसानी से पार कर लेंगे। लव लाइफ में रोमांस भी बना रहेगा। आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है। सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए सावन के महीने में ग्रहों की चाल और शुभ योगों का निर्माण शुभ साबित हो सकता है। आपको अपने फ्रेंड्स का सपोर्ट मिलेगा। हेल्थ में सुधार होगा। व्यापारियों को नया व्यापार शुरू करने के लिए कोई अच्छी डील मिल सकती है। घर में सुख और शांति बनी रहेगी। वहीं धार्मिक कार्यों में भी मन लगेगा। अब बात करते हैं तीसरी राशि की। तीसरी राशि है धनु राशि। सावन के महीने में ग्रहों की चाल और शुभ योग का निर्माण धनु राशि वालों के लिए लाभकारी साबित हो सकता है। जीवन की मुश्किलें धीरे धीरे खत्म होने लगेंगी। नए मौके हाथ लगेंगे। करियर में आपका स्ट्रगल रंग लाएगा। प्रमोशन के भी योग बन रहे हैं। वहीं आपको जंक फूड से दूर रहना चाहिए और हेल्थ पर फोकस करना चाहिए। किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं। इसी खास जानकारी के साथ आपका दिन शुभ हो।